Hello sun moon and rising Capricorns, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की current feelings के हवाले से timeless कलेक्टिव मैसेज है और ये एक जनरल रीडिंग जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें फॉर लाइव सेशंस और uh, मेरे हैवेंस ड्रीम टैरो चैनल को भी आप फॉलो कर सकते हैं for live sessions. Yes, let's start कि क्या मैसेजेस आते हैं कैप्रिकॉर्न्स के पर्सन्स की current feelings के हवाले से। Please universe guide me, Capricorns के पर्सन्स की current feelings क्या हैं for Capricorns. Please universe guide me. Underneath आपके पास है मैजिशियन। यस, पास में शायद वो आपसे ये रिलेशनशिप एंड हुआ था, वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड होकर आपसे दूर गए थे, वो जाना नहीं चाहते थे और वो स्टिल आपसे लव करते हैं। वो आपसे लव करते हैं लेकिन आपको शो करते हैं कि वो कोल्ड हैं या आप उन्हें कोल्ड बिहेवियर दे रहे हैं, आप उनसे दूर हुए हैं इमोशनली, तो वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। यस, um, ये भी हो सकता है कि शायद उन वो आपको मैनिपुलेट करते हैं किसी वजह हवाले से, ट्रिक करने की कोशिश करते हैं। लाइक like, हो सकता है वो अपनी फीलिंग्स के हवाले से आपको ट्रिक करते हैं कि वो आपको ऐसा कहते होंगे कि आप वो आपसे प्यार नहीं करते हैं और असल में वो आपसे प्यार करते हैं। So yes, they have decided something, उन्होंने कुछ डिसीजन लिया है, आ, लेकिन या तो उन्होंने डिसाइड किया है कि वो इस रिलेशनशिप को एंड करेंगे, एंड करना चाहते हैं और एंडिंग उनके लिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, वो नहीं कर पा रहे हैं, वो इस रिलेशनशिप से दूर नहीं जा जा पा रहे, वो आपसे आपसे ही अटैच्ड हैं इमोशनली। और यस, अब वो आ, वो चेंज लाना चाहते हैं, या तो वो डिसाइड करें कि आपके पास वापस आना है और वो इस रिलेशनशिप में जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, जो ब्रेकअप सिचुएशन है, उसको चेंज करना चाहते हैं। वो आपके साथ रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, वो सारे डिफरेंसेस को भुला के वापस आना चाहते हैं, लेकिन उन ये जो चेंज लाना है ये मुश्किल हो रहा है उनके लिए, चैलेंजिंग है, लेकिन वो कमिटमेंट आपको देना चाहते हैं। यस, वो एंड अगर एंडिंग के हवाले से वो वो ये सोच रहे हैं, वो डिसीजन ले रहे हैं उनको एंड करने के लिए, तो वो एंडिंग नहीं कर पा रहे हैं और वो आपके साथ एक स्टेबिलिटी चाहते हैं, कमिटमेंट चाहते हैं। सो यस, um, वो वो चाहते हैं कि आप उन्हें अंडरस्टैंड करें, लाइक आप दोनों में जो भी डिफरेंसेस हैं उनको अंडरस्टैंड करें, अंडरस्टैंड करके इस रिलेशनशिप को आगे लेके चलें और आप दोनों स्पिरिचुअली भी ग्रोथ करें, ग्रो करें। सो let's see कि उनके ट्रू इंटेंशंस क्या हैं।
Please universe guide me. Growth, तो यस वो इस रिलेशनशिप की ग्रोथ चाहते हैं। उनकी इंटेंशंस ये है, वो एंड नहीं करना चाहते बट वो चाहते हैं कि वो ग्रो करें, बट कहीं ना कहीं वो अपनी सेल्फ वर्थ को भी अहमियत देते हैं, इसलिए वो आपको मैनिफेस्ट करें अपनी लाइफ में। और वो चाहते हैं कि आप उनसे, आप भी उनके साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से चलें, हर चीज़ में उनको कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े, आप भी कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करके एडजस्ट करके चलें उनके साथ। सो yes, यहाँ पे वो रिलीज़ करना चाहते हैं उनके लाइक uh, जो भी पास के हर्ट्स हैं इस रिलेशनशिप में, जो भी हुआ उसको भूल कर वो आगे बढ़ना चाहते हैं। और वो चाहते हैं कि आप दोनों म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से एक दूसरे को समझ के बैलेंस करते हुए आगे बढ़ें। यस, इम्पार्शियलिटी, तो वो अब बैलेंस लाना चाहते हैं इस रिलेशनशिप में। Let's see के रोमांस एंजल ऑरिकल की तरफ से क्या मैसेजेस हैं फॉर कैप्रिकॉन्स, कैप्रिकॉन्स के पर्सन्स की uh, के लिए क्या मैसेजेस हैं for romance angel oracle. Childrens, your love life is being affected by childrens. तो हो सकता है आप लोग मैरिड हों और चिल्ड्रंस की वजह से अफेक्ट uh, हुई हो आपकी लव लाइफ। मींस के मे बी आप लोग मैरिड हैं और आप लोग के चिल्ड्रंस नहीं हैं और प्रेशर हो सकता है फैमिली का। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आप दोनों ने बहुत ज़्यादा चाइल्डिश बिहेवियर दिया है इस रिलेशनशिप में, या उन्होंने बहुत ज़्यादा चाइल्डिश बिहेवियर दिया है, उनका चाइल्डिश बिहेवियर इस रिलेशनशिप को लेकर लाइक like, एक प्रॉब्लम बना। So true love, this is the romance of your life time. तो उनको ये भी रियलाइज़ होता है डिवाइन की तरफ से कि uh, ये उनको उनका ट्रू लव है, इसलिए वो आपसे दूर नहीं जा पाते हैं। वो आपके साथ जो अंडरस्टैंडिंग और जो बॉन्ड फील करते हैं वो किसी और के साथ नहीं फील करते हैं। सो, इसलिए वो चाहते हैं कि न्यू स्टार्ट इस रिलेशनशिप में हो, आप भी सब भुला के आगे बढ़ें, वो भी सब भुला के आगे बढ़ें। और let's see इन uh, इनके हार्ट मैसेजेस क्या हैं। You were the best thing in my life. तो जैसे मैंने कहा कि वो आपके आपको अपनी लाइफ में सबसे बेस्ट थिंग समझते हैं, कि उनके लिए आप ही सबसे बेस्ट हैं। I can not stop thinking about you, तो वो आपके बारे में सोचना नहीं छोड़ सकते। I know I was destruction from your pain, तो उनको लगता है कि सो, या इसका मतलब ये भी हो सकता है कि उन, आप भी उनसे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं। Yes, I could not let get you closer to me. तो हो सकता है यहाँ पे कोई ऐसी सिचुएशन बनी थी जिसमें उनको वॉक अवे करना पड़ा आपसे। यस, एंडिंग्स करनी पड़ी इस रिलेशनशिप में। और I left you when I saw you with someone, तो ये भी एक मैसेज हो सकता है कि शायद उनको ऐसा लगता था कि आप किसी और के साथ हैं।
So yes, I feel you even though we are apart. तो वो आपको स्टिल फील करते हैं, um, चाहे जितनी भी दूरियां आ जाएं इस रिलेशनशिप में, लेकिन वो आपसे दूर नहीं जा जा सकते। वो भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। उनका नेक्स्ट एक्शन ये है कि वो अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए, कोई क्या स्टेप लेना चाहिए। वो खुद से स्टेप लेने के हवाले से डिसीजन नहीं ले पा रहे। यस, अगर आप लोग ऑलरेडी मैरिड हैं तो वो दोबारा से इस रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी लाने के हवाले से कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे। इसके अलावा वो कमिटमेंट के हवाले से डिसीजन नहीं ले पा रहे। आपको अगर आप शादी अगर आप चाहते हैं उनसे तो वो कमिटमेंट नहीं ले पा रहे। हो सकता है वो ऑलरेडी मैरिड है, इसलिए वजह से वो आपकी तरफ नहीं आ पा रहे। और वो अगर यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो उससे वो बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रोकन फील करेंगे इन इन फ्यूचर भी, लेकिन वो स्टिल आपकी तरफ से किसी ना किसी साइन का वेट करेंगे। और उनकी बिग डिज़ायर है कि वो आपके साथ स्टेबिलिटी लेके आएँ। उनकी बिग डिज़ायर कि आपके साथ एक न्यू शुरुआत हो। अपने आप को बेटर पर्सन बनाने की कोशिश करें, अपने आप को हील करने की कोशिश करें इस ट्रॉमा से। और यस, वो अपनी लाइफ में एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त। चाहे जितने भी हार्ट ब्रेक्स आप दोनों को मिले हैं, वो उसे हील करने की कोशिश करें वो, और स्टेबिलिटी का वेट करें, आपकी तरफ से किसी साइन का वेट करें। और I feel कि वो अब रेडी हैं आपको स्टेबिलिटी देने के लिए। यस, बट वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उन्हें करना क्या चाहिए। So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm and comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.